नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए जो मतगणना का काम जारी है उसके शुरुआती रुझानों से BJP उत्साहित है। BJP के नेता दावा कर रहे हैं कि हम शुरू से कह रहे थे कि हमारी ही सरकार बन रही है, लेकिन कांग्रेस ने एक अभियान चला रखा था, एक नैरेटिव चला रखा था कि कांग्रेस आ रही है, BJP जा रही है, जबकि जमीनी स्थिति ये नहीं थी। अब जब रुझान सामने आ रहे हैं तो कांग्रेस की उम्मीदों को बड़ा झटका लगा है, जिसको लेकर BJP तंज भी कस रही है। हम आपको बता दें कि इस बीच BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने पार्टी के महासचिवों की एक अहम बैठक बुला ली है। इसमें हरियाणा के जो इस राजनीतिक स्थिति है उस पर चर्चा की जाएगी। अगर सरकार बनाने के लिए, वैसे अगर हम आंकड़ों की बात करें, अभी जो शुरुआती रुझान है उसके मुताबिक BJP को अपने दम पर स्पष्ट बहुमत मिल रहा है। BJP वहां पर उनचास सीटों पर आगे है, नब्बे सदस्यीय विधानसभा है, छियालीस मैजिक नंबर है और कांग्रेस पैंतीस सीटों पर आगे है, अन्य छह सीटों पर आगे हैं। तो BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने एक बैठक बुलाई है पार्टी के राष्ट्रीय महासचिवों की। उसमें हरियाणा की जो चुनावी स्थिति है जो और जम्मू कश्मीर की चुनावी स्थिति है उस पर चर्चा की जाएगी। आ, क्या किसी का समर्थन लेकर जम्मू कश्मीर में सरकार बनाने का फैसला किया जाता है, ये देखने वाली बात होगी। हरियाणा में क्या BJP निर्दलियों से भी संपर्क साधेगी और क्या आगे रणनीति रहेगी। nayab singh saini को BJP ने वैसे तो सीएम कैंडिडेट घोषित किया था, लेकिन क्या BJP अब उसमें कुछ बदलाव करेगी? ऐसे कई सारे फैसले जो होने हैं वो पार्टी का संसदीय बोर्ड तय करेगा। लेकिन फिलहाल जो इस समय शुरुआती रुझान आ रहे हैं, BJP के आगे रूपरेखा क्या रहेगी, वहां पर क्या केंद्रीय पर्यवेक्षक भेजे जाएंगे जम्मू कश्मीर में और हरियाणा में कब भेजे जाएंगे, कौन वो नेता होंगे, इस संबंध में चर्चा के लिए जेपी नड्डा ने एक अहम बैठक बुलाई है। इस पर नजर बनी रहेगी। लेकिन BJP में उत्साह देखने को मिल रहा है। सुबह तक जब रुझान सामने आ रहे थे डाक मतपत्रों के, तब BJP के कार्यालय पर वहां पर वीरानी छाई हुई थी। BJP के प्रवक्ता भी चैनलों पर नहीं आ रहे थे, लेकिन अब BJP के प्रवक्ता आ भी रहे हैं। BJP के नेता भी खुलकर और हंस कर अपनी प्रतिक्रियाएं व्यक्त कर रहे हैं। तो BJP का जोश देखते बन रहा है, क्योंकि हैट्रिक लगाना सत्ता में ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी चुनौती होती है। BJP ने खैर लोकसभा चुनाव में भी करके दिखाया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हैट्रिक लगाई थी और अब हरियाणा में भी हैट्रिक तीन महीने बाद जब लोकसभा के ये विधानसभा चुनाव हुए तो BJP ने हैट्रिक लगा दिया और इससे BJP का जो आप देखिए उत्साह कार्यकर्ताओं का देखते बन रहा है। और ये जो उत्साह देखते इसलिए बन रहा है क्योंकि कुछ समय बाद झारखंड में चुनाव है, कुछ समय बाद महाराष्ट्र में चुनाव है और इन दोनों राज्यों में भी BJP सत्ता की प्रबल दावेदार है। महाराष्ट्र में उस वो गठबंधन में शामिल है, झारखंड में वो सत्ता की प्रबल दावेदार है। तो हरियाणा में जीत का और जम्मू कश्मीर में अच्छे प्रदर्शन का BJP के उत्साह पर जरूर असर पड़ेगा। और ये उत्साह हमको जब अभी संसद का जब शीतकालीन सत्र होगा तो उसमें भी देखने को मिल सकता है। BJP कह चुकी है कि कई महत्वपूर्ण विधेयकों को पारित कराना है। BJP सहयोगी दलों की तरफ से कुछ दबाव को भी झेल रही थी, तो ये दबाव निश्चित रूप से कुछ हल्का होगा। सहयोगी दलों को भी लगेगा कि BJP बड़ी पार्टी है, उसके साथ जनता है, उसके साथ बने रहना है। तो ये जो चुनाव परिणाम है निश्चित रूप से BJP का उत्साह बढ़ाने वाले हैं और BJP की जिन नीतियों पर, BJP के जिन कार्यक्रमों पर सवाल उठाता था विपक्ष, तो BJP को अब लगा है कि विपक्ष भले ही सवाल उठाता रहे लेकिन जनता उस पर मुहर लगा रही है। आइए देखते हैं जो रुझान सामने आ रहे हैं उसमें BJP प्रवक्ता डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी क्या कह रहे हैं।
खबरें आ रही
आ, मेरा मानना है कि कोई भी निष्कर्ष निकालने के लिए अंतिम परिणाम की प्रतीक्षा करनी चाहिए, परंतु हम ये कह सकते हैं कि अभी जो रुझान आ रहे हैं वो एक सकारात्मक दिशा में दिखाई पड़ रहे हैं और हमें पूर्ण विश्वास है कि ये सकारात्मक रुझान एक निर्णायक और ऐतिहासिक जनादेश में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में परिणत होंगे।
लेकिन सर, कांग्रेस लगातार ये कहती आई है, चाहे kumari selja हो, वो अन्य लीडर्स की, हम जीत रहे हैं और BJP ने जिस तरीके से उनका सुपड़ा साफ होने उन्होंने कुछ नहीं किया।
मुझे लगता है इस प्रकार उस प्रकार के दावे प्रतिदावों कोई मतलब नहीं है।
हाँ,
कुछ समय की बात है, एक आध घंटे या कहें कि कुछ मिनट की बात है, सौ डेढ़ सौ मिनट, और उसके बाद दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
जम्मू कश्मीर में कैसे देख रहे हैं सर?
जम्मू कश्मीर में हम ये कह सकते हैं कि लोकतंत्र का पर्व बड़े उत्साह और व्यवस्था के साथ मनाया गया है। छम जैसे सेक्टर में 80 प्रतिशत तक मतदान होना, और हम ये कह सकते हैं कि देखिएगा जनता निर्णायक और ऐतिहासिक जनादेश देगी और भारतीय जनता पार्टी अब तक का अपने सबसे शानदार प्रदर्शन करेगी।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।